जो सनातन के बारे में ऐसा बोल रहे हैं, क्या वो नहीं जानते हैं कि सनातन क्या है?
जोर से बोलो।
आइए सुनते हैं अश्विनी उपाध्याय एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट से कि सनातन।
एक वोटजीवी और नोटजीवी नेता ने बोला कि सनातन डेंगू और मलेरिया है, इसको खत्म कर देना चाहिए। उसके बाद दूसरे एक भ्रष्ट नेता ने बोला कि सनातन तो एचआईवी है, कुष्ठ रोग है, इसको खत्म कर देना चाहिए। एक्चुअल में अगर सनातन खत्म हो जाएगा तो संविधान खत्म हो जाएगा। भारत का संविधान पूरी तरीके से सनातन व्यवस्था पर आधारित है। भारत के संविधान के प्रियम्बल में लिखा है कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है। लोकतंत्र का वर्णन केवल वेद पुराणों में है, बाइबल कुरान में कहीं लोकतंत्र लिखा ही नहीं, कहीं डेमोक्रेसी लिखा ही नहीं है। इसी तरीके से हमारे संविधान में लिखा है social justice, political justice, economic justice, सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। यह केवल वेद पुराणों में ही लिखा है। बाइबल कुरान में social justice, political justice, economic justice कहीं नहीं लिखा हुआ है। हमारे संविधान में लिखा है सबको बोलने की स्वतंत्रता है, सोचने की स्वतंत्रता है, अपने अपने तरीके से पूजा पद्धति की स्वतंत्रता है। प्रियम्बल में लिखा है, यह बाइबल कुरान में नहीं लिखा है। बाइबल में तो लिखा है कि आपको ऐसे ऐसे ही इसी पर्टिकुलर फॉर्मेट में ही आपको प्रेयर करना है। कुरान में लिखा है कि आपको पर्टिकुलर फॉर्मेट में ही आपको इबादत करनी है। ये केवल हमारा वेद पुराण है, भगवत गीता रामायण है, जो सबको स्वतंत्रता देता है। आप विष्णु की पूजा करिए, आप शंकर की पूजा करिए, आप गणेश जी की पूजा करिए, आप लक्ष्मी जी की पूजा करिए, सरस्वती की पूजा करिए, नदियों की पूजा करिए, पहाड़ों की पूजा करिए, नीम के पेड़ की पूजा करिए, पीपल के पेड़ की पूजा करिए। इतनी स्वतंत्रता केवल वेद पुराण गीता रामायण यानी सनातन में ही है, बाइबल कुरान में ये स्वतंत्रता नहीं है। इसी तरीके से प्रियम्बल में लिखा है equality of opportunity, equality of status, सबको समान सम, समान अवसर मिलना चाहिए नौकरियों में। हमारे देश में आदिकाल में जो ब्राह्मण के बच्चे व्यापार करते थे वो वैश्य कहलाए, जो क्षत्रिय के बच्चे ब्राह्मण का कार्य करते थे वो ब्राह्मण कहलाए। कितने सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं। नाविक, नाविक के बच्चे राजा बने, नाविक के बच्चे सेनापति बने, असंख्य एग्जाम्पल हैं। ये चूंकि आज की डेट में जो वोटजीवी नेता, नोटजीवी नेता है, इन्होंने कभी वेद पुराण को पढ़ा नहीं, गीता रामायण को पढ़ा नहीं है, इसलिए ऐसे कुछ भी मन में आता है बोल देते हैं। सच्चाई तो ये है, equality of opportunity, equality of status जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है, ये केवल वेद पुराण में ही है, भगवत गीता रामायण में ही है। बाइबल कुरान में इक्वलिटी ऑफ स्टेटस और इक्वलिटी ऑफ इक्वल अपॉर्चुनिटी कहीं कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, वो तो बहुत लिमिटेड अपने एरिया में है। इसी तरीके से हमारे प्रियम्बल में लिखा हुआ है एकता, अखंडता, आपसी भाईचारा, वसुधैव कुटुंबकम, नारी तू नारायणी, ये हमारे वेद पुराणों में लिखा हुआ है। बाइबल कुरान में वसुधैव कुटुंबकम का कॉन्सेप्ट नहीं है। वो सबको एक समान नहीं मानते, सबको एक समान भाई भाई नहीं मानते, महिला पुरुष को एक समान नहीं मानते। आर्टिकल संविधान का आर्टिकल तेरह क्या कहता है कि जो रीति, जो कुरीतियां हैं, जो कुप्रथाएं हैं, वो 26 जनवरी 1950 को खत्म हो गई हैं। हमारे वेद पुराणों में आदिकाल में हजारों साल पहले लिख दिया गया था कि ये राजा की ड्यूटी है कुरीतियों को खत्म करे, कुप्रथाओं को खत्म करे। Equality before law, equal protection of law, हमारे वेदों में लिखा हुआ है, राजा के सामने प्रजा एक समान है, प्रजा में भेदभाव नहीं करेगा। यही तो आर्टिकल 14 कहता है, equality before law, equal protection of law. Article 15 क्या कहता है कि जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र के आधार पर भेदभाव नहीं होगा, राज्य भेदभाव नहीं करेगा। हमारे वेद पुराणों में बहुत पहले लिखा हुआ है कि राजा वर्ण के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेगा। पहले चार वर्ण होते थे, जातियां वातियां नहीं होती थी, बहुत भाषाएं भी नहीं थी, बहुत सारी, केवल चार वर्ण थे और आदि भाषा संस्कृत सब लोग बोलते थे। तो वहां लिखा हुआ है कि वर्ण के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेगा, जो जिस लायक है अपने कर्म के आधार पे अपना वो अपना रास्ता चुनेगा और कर्म के आधार पे जो जिस लायक है वहां पहुंचेगा। हम लोग व्यास गद्दी की पूजा करते हैं, वेद व्यास जी माता सत्यवती के पुत्र हैं। माता सत्यवती कौन थी? नाविक की बेटी। एकलव्य के पिता जरा मगध के सेनापति, मुख्य सेनापति, chief of army staff. Dasharath ji और विश्वामित्र जी एक ही परिवार के, दशरथ जी क्षत्रिय कहलाए, विश्वामित्र जी ब्राह्मण कहलाए। वेद व्यास जी और भीष्म पितामह एक ही माता, एक ही, एक ही परिवार के, भीष्म पितामह क्षत्रिय कहलाए और वेद व्यास जी ब्राह्मण कहलाए। ऐसे असंख्य एग्जाम्पल है। आर्टिकल 15 में कहा गया है कि महिलाओं को विशेष दर्जा मिलना चाहिए, विशेष सम्मान मिलना चाहिए और राज्य, राज्य को यानी सरकार को महिलाओं के लिए विशेष कानून बनाना चाहिए। हमारे वेद पुराणों में तो आदिकाल में लिखा हुआ है, नारी तू नारायणी यत्र नारंती पूज्यते रमनते तत्र देवता। हमने महिला पुरुष को समान माना ही नहीं, हमने महिला को हमेशा विशेष दर्जा दिया। हमारे यहाँ तो जो त्यौहार होते हैं उसमें कन्या का कन्या पूजन होता है, दो बार नवरात्र में कन्या पूजन होता है, बच्चों की पूजा, लड़कों की पूजा नहीं होती। हमारे यहाँ तो अ, हमारे देवी देवताओं में नाम भी देखिए, सिया राम, राधे कृष्ण, गौरी शंकर, तो ये तो हमारे यहाँ प्रथा रही है। संविधान का आर्टिकल 15 भी यही कहता है। आर्टिकल 16 कहता है सबको समान अवसर मिलना चाहिए, वेद पुराणों में लिखा हुआ है। सभी इंसान को एक समान अवसर मिलना चाहिए, ये केवल वेद पुराणों में लिखा है। बाइबिल और कुरान में सबको एक समान अवसर का कहीं कोई जिक्र नहीं है। उसका कारण यह है कि बाइबिल सभी इंसान को एक समान नहीं मानता, कुरान सभी इंसान को एक समान नहीं मानता। कुरान मुस्लिम्स को एक समान मानता है लेकिन गैर मुस्लिम को एक समान नहीं मानता। बाइबिल क्रिश्चियंस को एक समान मानता है लेकिन गैर क्रिश्चियंस को एक समान नहीं मानता। इसी तरीके से आ, आर्टिकल 17 कहता है छुआछूत महापाप है। वेदों में बहुत पहले लिखा हुआ है छुआछूत महापाप है। छुआछूत तो आज भी चल रहा है इनफैक्ट, और आज तक वो खत्म नहीं हुआ।
ऐसी ही और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।